नमस्कार आप देखे हैं वीके न्यूस मैंने दी सोशल मीडिया पर बॉलिवूड एक्टरस का ट्रोल होना कोई नई बात नहीं है लेकिन ऐसे बहुत कम बार हुआ कि जब बॉलिवूड एक्टरस ने इसका मूद तोर जवाब दिया हो जी हां कुछ ऐसा ही इस बार हुआ जब तापसी पन्नू को ट्रोल करना एक शक्स को भारी पड़ गया देखिए हमारी इस रिपोर्ट में साउट से बॉलिवूड में कदम रखने वाली तापसी पन्नू को और एक स्ट्रॉंग एक्टरस के रूप में देखा जाता है अमिताप बच्चन के साथ आई पिंक मूवी में उनके किर्दार को खूब पसंद किया गया इसके बाद तो इनको एक के बाद एक कई फिल्में ओफर होने लगी साथ ही फैन फॉलोइंग भी पहले से जादा हो गई है लेकिन इसके बाद भी तापसी को ट्रॉल होना पड़ा जी हाँ, सोशल मीडिया पर अफसर बॉली वोड अक्टरस को ट्रॉल किया जाता है जिसे वो जादा तर इग्नॉर कर देती हैं लेकिन तापसी उन अक्टरस में से नहीं है सोशल मीडिया पर एक चॉक्स ने जब तापसी को ट्रॉल करा तो तापसी ने भी उसका मूद तोड जवाब दिया आपको बता दे कि रोहित नाम की इस चॉक्स ने तापसी के बारे में लिखा कि तापसी पर्लू बॉलिवुड में सबसे खराब दिखने वाली महीला है उमीद करता हूँ कि मुझे इने दुबारा नहीं देखना पड़ेगा दो तिन फिल्में और इसके बाद इनका कर्याथ खत्म हो जाएगा फिर तापसी ने भी इसका जवाब देते हुए कहा लेकिन तीन तो मैंने साइन कर ही ली है मुल्क, मनमर्जिया और बतला साथ ही ये कहते वे मुझे खेद हो रहा है कि मैं इसके अलावा दो फिल्म पहले से ही साइन कर चुकी हूँ अब थोड़ा तो और झेलना ही पड़ेगा ये ट्वीट वोर यही नहीं रुका इसके बाद रोहित तापसी के इस बात पर जवाब देते हुए लिखता है कि अरे क्या बात कर रही हैं आप इसमें झेलना कैसा मैं तो आपकी मुवी देखता ही नहीं हूँ तो पता ही नहीं चलता कि कब आई और कब गई इस पर तापसी ने फिर से जवाब देते हुए कहा कि मतलब मन और अंजन तो मैं आप तक पहुचा ही रही हूँ मतलब अभी नेतरी का तो सारा काम हो ही गया फ्रिपय अपना टेस्ट अच्छा कीजिए तो फिल्में भी अच्छी देख पाएंगे जैश्री राम आने वाले दिनों में तापसी मुल्क मूवी में नजर आएंगी ट्रेलर हाली में लॉंज हुआ है जिसमें वो एक वकील का किरदार निभाती नजर आएंगी वीके न्यूज की रिपोर्ट